Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर टू का लेक्चर नंबर फोर, ठीक है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं vaccines and types of immunity and immunisation. Overall कहीं ना कहीं ये हम लोग बातें, अगर आप लोग अभी जस्ट करके आ रहे हैं ट्वेल्थ, तो क्लास ट्वेल्थ में आपने ये सारी बातें पढ़ रखी हैं। बात समझ में आ रही है? तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग वही सब बातें, थोड़ा सा इसको समझना है, ज्यादा कुछ खास नहीं है। अगर ट्वेल्थ पढ़ लिया, जिन लोगों का गैप हो गया वो लोग ध्यान से लेक्चर को सुने और समझने की कोशिश करें। तो ये बातें बड़ी बेसिक है, हम लोग जानते हैं इसको कि immunity वगैरह क्या होती है। तो डेफिनेशन से अगर हम बात करें तो तीन चीजें पढ़नी है हमें, immunity, vaccine एंड immunisation. ठीक है, आई छोटा हो गया, कोई बात नहीं। तो यहां पर डेफिनेशन यहां किसकी स्टार्ट हो रही है, हम लोग immunity से पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, क्या पढ़ रहे हैं हम लोग? immunity. क्लियर है? तो डेफिनेशन की बात करें, immunity क्या होती है? हमारा इम्यून सिस्टम, जो पूरा सिस्टम रोगों से, है ना, बीमारियों से जो लड़ता है, वो पूरा सिस्टम क्या कहलाता है? इम्यून सिस्टम कहलाता है। और उसकी जो प्रोसेस है लड़ने की, वो immunity कहलाती है। इसको भी लिख दोगे नंबर मिल जाएंगे, वही लिखा हुआ है। Immunity is the ability of the body, body की क्षमता, ability of the body, body की क्षमता, ठीक है, ability of the body to defend itself against, खुद को बचाना है, डिफेंड करती है खुद को, बॉडी की क्षमता जो खुद को बचाती है डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म से, जो डिजीज क्रिएट करते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म से, ठीक है। Every day our body comes in contact with several pathogens. Per day, every day our body comes in contact with several pathogens. Pathogens जिन लोगों को नहीं पता और समझ लें, पैथोजेंस किसको कहते हैं? पैथोजेंस ही होते हैं डिजीज पैदा करने वाले ऑर्गेनिज्म। तो हम लिखते हैं डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म। बात समझ में आई? ठीक है ना। तो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या बोलते हैं? पैथोजेंस बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? ओके। तो पर डे है ना, हम लोग जैसे मैं अभी ऐसे बैठा हुआ मान लो, और सपोज मैंने क्या किया, कोई चीज बाहर गया, और सबसे कॉमन एग्जाम्पल आप गोलगप्पे खा रहे हैं, ठीक है, गोलगप्पे खाने कुछ लोग कहेंगे सर मत बोलिए, है ना। वो आदमी क्या कर रहा है, उसी गंदे कपड़े से हाथ पोंछ रहा है, ठीक है, डुबा रहा है, खिला रहा है। हम भी आए बाहर से, हमने छोटा मोटा हाथ धुला, हाथ से अपने हाथ से खा रहे हैं, स्वाद का मजा ले रहे हैं। तो वो हाथों से क्या जा रहा है, गंदा पानी, है ना। आजकल क्या होता है, साथ में एक वो रखी रहती है, आ, नमक का या वैसा पानी रखा रहता है, हम भी उठा रहे हैं, दूसरा आदमी भी उठा रहा है, तीसरा आदमी उठा रहा है। अब पता चला पांचवें आदमी ने नाक छिनक के उसको उठा लिया है। आ, ठीक है, इधर आ जाओ, अब आगे आते हैं। ठीक है, उस केस में आपको पता भी नहीं चलता, वो लगा के चला गया, आप दोबारा में खाने के लिए आए हैं, मतलब बाद में पहले वाले आदमी ने क्या गंदगी लगा के छोड़ दी वहां पर। बात समझ में आ रही है? तो एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया मैंने, इस तरीके से पर डे पैथोजन से हम लोग टकराते हैं।
खाते ही खाते हैं रोज पैथोजन हम लोग, लेकिन but only a few results into disease, कुछ ही डिजीज पैदा कर पाते हैं हमारी बॉडी के अंदर, है ना। क्यों? बाकी सबको हमारी बॉडी मार काट के अलग कर देती है। ओके, द रीजन इज, इसका कारण क्या है, our body has the ability to release antibody. क्यों जब इतने सारे पैथोजेंस रोज हमारी बॉडी में जा रहे हैं और क्यों कुछ ही पैथोजेंस सिर्फ हमारी बॉडी में डिजीज पैदा कर पाते हैं, उसका रीजन क्या है? उसका रीजन सिर्फ ये है कि बाकी सबको हमारी बॉडी क्या करती है, मार काट करके अलग कर देती है। कुछ सक्सेसफुल हो जाते हैं तब फिर बीमारियां हो जाती हैं, टाइफाइड जैसी, मलेरिया जैसी, ठीक है ना। आगे आते हैं, मारता कौन है? हमारी बॉडी इम्यून सिस्टम से जो हमारे सैनिक निकलते हैं उन सैनिकों का नाम क्या है? एंटीबॉडीज। याद कर लें, जो सैनिक बाहर निकल के आते हैं हमारी बॉडी से मारने के लिए, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? एंटीबॉडीज, ठीक है। अगेंस्ट these pathogen, इन पैथोजन के खिलाफ ये सैनिक आ गए हैं और प्रोटेक्ट कर रहे हैं बॉडी को अगेंस्ट द डिजीज, डिजीज के खिलाफ बचा रहे हैं हमको। This defence mechanism is called immunity. यही जो सिस्टम है पूरा, इसको हम लोग क्या कहते हैं? immunity कहते हैं। क्लियर हुई बातें? चलें आगे। ओके, नाउ कई तरीके की immunity होती है, समझते हैं जरा। There are two major types of immunity. एक होती है इन्नेट। इन्नेट मतलब होता है पैदाइशी, नेचुरल, नॉन स्पेसिफिक, सबके लिए एक समान, किसी ऐसा नहीं किसी खास को मारेगी, सबको मारती है। एक होती है एक्वायर्ड immunity या एडेप्टिव immunity, जो पैदा होने के बाद समय अनुसार हमारी बॉडी एक्वायर करती है, ठीक है। अब पैदा होते ही कौन-कौन सी हमारे पास जो है immunity है, जैसे छोटी सी बात कर ले हम लोग, जैसे कि हमारी स्किन, स्किन क्या है? बैरियर है, ऑर्गेनिज्म को सीधा घुसने नहीं दे रहा। हमारा सलाइवा, सलाइवा के अंदर लाइसोसोम पाए जाते हैं, हमारे आंसू कोई चीज गिर जाते हैं तो आंसू निकलते हैं, आंसू, आंसुओं के अंदर लाइसोसोम्स पाए जाते हैं। लाइसोसोम्स क्या होते हैं? लाइसोसोम्स किल कर देते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, है ना। तो ये इन्नेट हो गई। हमारे पेट के अंदर पाया जाने वाला एच सी एल एसिड, अगर कुछ गलती से हमने खा लिया, उसके अंदर बैक्टीरिया था तो एसिड उसको मार देगा, ठीक है। और कुछ होती है एक्वायर्ड, समय के साथ आती है। जैसे कि समय के साथ आने के लिए सबसे अच्छा उदाहरण क्या है? चिकन पॉक्स का। कहते हैं ना, सुना होगा, एक बार अगर चिकन पॉक्स निकल आई, चिकन पॉक्स कुछ लोग क्या कहते हैं उसको माता ही बोल देते हैं, फिर वो जिंदगी में कभी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि एक बार होने के बाद हमारी बॉडी ने पहचान लिया उसे, भैया ये खतरनाक चीज है, ये डिजीज है, और भविष्य में अगर कोई उसका वायरस वापस से आता भी है तो पूरी बॉडी का सिस्टम टूट पड़ता है, उस एक के ऊपर ही खत्म कर देगा, उसे फैलने ही नहीं देगा उसे। बात समझ में आ रही है? ठीक है। एक्वायर्ड को हम लोग क्या बोलते हैं? एडेप्टिव भी कहते हैं। अब समझते हैं इसका जरा सा ग्राफ चार्ट। बिल्कुल immunity में अगर ये चार्ट याद कर लिया समझो काम हो गया तुम्हारा, है ना। मैं हमेशा चार्ट, ठीक है ना, जो बच्चे लाइव क्लास ले रहे हैं वो समझ रहे होंगे मैं चार्ट को बहुत ज्यादा तवज्जो देता हूं। पढ़ाई को अपना इस फॉर्मेट में पढ़ाई करें, बहुत प्यारी पढ़ाई होती है, पढ़ाई बहुत आसान लगती है, ठीक है। Now immune system at glance, ठीक है, types of immunity, एक होगी इन्नेट, इनबॉर्न कह लो, नॉन स्पेसिफिक, ये स्पेसिफिक नहीं होती है। अब स्किन थोड़ी ना कि बैक्टीरिया वायरस को चूज करती है इसको रोकना, वो तो सबको रोकती है।
ठीक है, डिफेंस मैकेनिज्म होता है। एक्वायर्ड एडेप्टिव स्पेसिफिक होती है, किसी खास को रोकेगी ये। अब यहां से पढ़ लेते हैं। अब इन्नेट में एक्सटर्नल डिफेंस और इंटरनल। एक्सटर्नल में हमारे पास क्या आ जाएगा, स्किन आ जाएगा, इसको हम लोग कहते हैं फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। क्या कहते हैं, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस। यही सब क्वेश्चन है बेटा तुम लोगों के कि बताओ फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, चार ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में कौन कौन है, स्किन, सीलिया, ये सारे एग्जाम्पल में आ जाएंगे। Then second line of defence internal body के अंदर चले गए, ठीक है ना, ये अपना क्या है, third line of defence. Clear है? तो हम लोग फर्स्ट लाइन, सेकंड लाइन और थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस के तरह भी पढ़ सकते हैं। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जिसमें फिजिकल बैरियर, बैरियर मतलब जो विरोध अवरोध पैदा करे, जिसमें कौन आता है, skin, mucus, nasal hair, cilia, है ना, नाक के अंदर म्यूकस रोक लेगा, यहां पर अपने कान के अंदर कोई चीज घुसने की कोशिश करेगी तो वैक्स होता है वो रोक लेगा, अंदर नहीं घुसने देगा, ठीक है, ये फिजिकल बैरियर है। सीलिया, सीलिया क्या होते हैं, जो अगर कोई चीज मुंह से अंदर घुसेगी तो या फेफड़ों के अंदर जाने की कोशिश करेगी तो विंड पाइप में हल्के हल्के हेयर टाइप के स्ट्रक्चर रहते हैं जो ट्रैप कर लेते हैं, पकड़ लेंगे किसको, बैक्टीरिया या वायरस को। आगे आते हैं chemical barrier, oil and sweat, है ना, ये फिजिकल हो गया, अच्छा ये केमिकल में आ गया, जो हमारे कानों में या हमारी स्किन पे जो ऑयल निकलता रहता है, जिससे कि है ना हमारी स्किन में भी क्या है, छेद है, बैक्टीरिया घुस सकता है उसके अंदर से, लेकिन जो स्किन वगैरह में ऑयल वगैरह निकलता है उसको पकड़ लेगा बैक्टीरिया को, ठीक है ना, उसको वहीं जकड़ लेगा। सेबेशियस ग्लैंड कान में पाई जाती है। Stomach acid, low pH, stomach acid का कितना होता है, one point two, sorry, one point eight होता है पीएच, बहुत ही ज्यादा हाईली एसिडिक होता है, गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। सेरुमेन, ईयर वैक्स को सेरुमेन कहा जाता है। लाइसोजाइम इन टीयर, टीयर में लाइसोजाइम्स होता है। And tissue fluid, vaginal bacteria producing lactic acid, जो वेजाइना में बैक्टीरिया पाए जाते हैं वो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करते हैं, जिसका कि पीएच काफी कम होता है, लो पीएच होता है, और इस लो पीएच में दूसरे बैक्टीरिया या वायरस पनप नहीं पाते हैं। तो बेटा ध्यान रखना है, ये चार्ट वेरी इंपॉर्टेंट। आगे आते हैं इंटरनल डिफेंस या सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस की बात करें, फैगोसाइटोस, फैगोसाइट्स, मैक्रोफेजेस, ये जर्नल हैं। बॉडी के अंदर अगर इन सबको पार करके कोई अंदर घुसी गया आखिरकार, तो फिर ये जो भी होगा, मतलब बाहरी कुछ भी हो, कुछ भी हो बाहरी, मार काट चालू कर देंगे। कौन? फैगोसाइट्स। फैगोसाइट्स के अंदर कौन कौन आते हैं? Macrophages and W, W B C. W B C के अंदर कौन होते हैं? Neutrophils and monocytes. जब हम लोग ब्लड वाला पार्ट पढ़ेंगे किसका, ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी में, तब न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट्स वगैरह सब डिटेल में आएंगी, ठीक है। तो फैगोसाइट्स का काम क्या है? खा के निकल जाना किसी चीज को, है ना, ऐसे गोल गोल होते हैं ना, ऐसे गोल गोल होते हैं, तो ऐसे मुंह खोलेंगे और उसको निकल जाएंगे, इस तरीके से पूरा खत्म कर देंगे। इन्फ्लामेटरी रिएक्शन, अब इन्फ्लामेटरी समझते हो ना क्या होता है? स्वेलिंग कर देना, रेडनेस आ जाना, फीवर आ जाना, ये सब क्या आते हैं? इन्फ्लामेटरी के अंदर आते हैं। फीवर, इंटरफेरॉन्स वायरस को रोकते हैं, complement system, natural killer cell, ठीक है, ये सब किसके अंदर आ गया? ये जर्नल है। अच्छा, जो इंटरफेरॉन है या कॉम्प्लीमेंट सिस्टम है, ये जर्नल है, कोई चीज घुस गई है तो अब उसको रोकना है। इंटरफेरॉन खास करके वायरस के लिए होते हैं, ठीक है। अब ये तो हो गया जर्नल। अब इसमें से भी कुछ बच गए, कुछ ऐसे हैं दोनों क्रॉस कर जाएंगे तो एक खास तरह की बीमारी पैदा करेंगे। मान लो टाइफाइड हो गया, चिकन पॉक्स हो गया, कुछ भी हो गया। अब क्या है, उसके बाद ये थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस आ जाएगा अपना। देख रहे हो तीन परतों में हमारी सुरक्षा हो रही है, ठीक है, तभी हम लोग यहां तक पहुंच पाते हैं। पहुंच पाने का मतलब है अगर ये सुरक्षा ना हो तो बहुत जल्दी हम लोग की डेथ हो जाए। अब एक्टिव immunity, ये वो immunity होती है जो क्या होता है, जब कोई ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में जाता है और हमारी बॉडी उसको पहचान करके एक्शन लेती है। अच्छा तुम बैक्टीरिया, रुको अभी बता रहे तुम्हें, अच्छा तुम वायरस बता रहे तुम्हें अभी, अच्छा तुम ये वाले बैक्टीरिया हो, तुम फलाने बैक्टीरिया हो। बैक्टीरिया को देखा और काम करना चालू किया, that is called active immunity. बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। और मैंने क्या बताया था, जब immunity काम कैसे करता है, अपने सैनिक भेजता है, उसके सैनिक कौन होते हैं, एंटीबॉडीज, ठीक है, उसके सैनिक कौन होते हैं, एंटीबॉडीज। और ये होता है पैसिव immunity. यहां पर हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट जो सैनिक है ना, इंजेक्शन के थ्रू, जैसे टिटनस, उसमें हम डायरेक्ट उन सैनिकों को भेजते हैं। हमारी बॉडी टिटनस की एंटीबॉडीज को क्या है, टिटनस हो गया तो लाइलाज बीमारी होती है, तो टिटनस से बचने के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, टिटनस का इंजेक्शन। उसके अंदर पहले से ही ना वो सैनिक मौजूद हैं, एंटीबॉडीज पहले से मौजूद होती है जो बॉडी में जाके फैल जाती हैं और जहां कहीं भी उसके जो कीटाणु होंगे उनको मारेगी पकड़ पकड़ के। तो ध्यान रखना, एक्टिव में क्या है, immunity पहले पहचानती है और फिर अपने सैनिक भेजती है। पैसिव में डायरेक्ट रेडीमेड हम, हम बना लेते हैं, सैनिकों का एक दवा बना लेते हैं और उन सैनिकों को यानी कि एंटीबॉडीज को डायरेक्ट हम लोग बॉडी के अंदर डाल देते हैं। तो एक्टिव जो हमारी बॉडी खुद बना रही है, पैसिव जिसको हम बाहर से ले रहे हैं, ठीक है ना। तो देखो, in contact with antigen, antigen क्या होते हैं, ठीक है, आओ देखते हैं। अब एंटीजन क्या होते हैं समझ लेते हैं। मैंने एक वर्ड बोला था पैथोजन, क्या बोला था, पैथोजन। पैथोजन मैंने कहा था डिजीज कॉजिंग एजेंट, ठीक है, इसके अंदर कुछ होते हैं इनके जो डिजीज कॉज करते हैं, टॉक्सिन वगैरह प्रोड्यूस करते हैं। इन पैथोजेंस के ऊपर, ये पैथोजन है, मान लो बैक्टीरिया कुछ भी है, इसके ऊपर ना एक खास तरह का स्ट्रक्चर रहेंगे, कार्बोहाइड्रेट्स के, प्रोटीन के स्ट्रक्चर। ये जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, इन स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या कहते हैं, एंटीजेंस कहते हैं। जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो इन्हीं एंटीजेंस को पहचान लेता है कि भाई ये जो है ये हमारी बॉडी के नहीं है। हमारी बॉडी मतलब जैसे मैं तुमको शायद पता हो, मैंने कहा था हर एक सेल का अपना एक नाम होता है जिसको हमारी बॉडी पहचानती है कि ये सेल हमारी बॉडी का है। तो ये एंटीजेंस है ना, एक तरह से कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन के बने हुए पार्ट्स होते हैं, ये सेल मेम्ब्रेन के ऊपर रहते हैं। इनको देख करके हमारा इम्यून सिस्टम पहचान लेता है भाई ये चीज तो बॉडी की नहीं है। इनको क्या कहा, एंटीजन, ठीक है ना। इनको एंटीजन के खिलाफ वो पहचान लिया कि ये कुछ आ गया है, एंटीजन के खिलाफ फिर हमारी बॉडी क्या बनाती है, एंटीबॉडी बना देती है। हमारा इम्यून सिस्टम क्या, ध्यान रखना, इस एंटीजन के खिलाफ हमारी इम्यून सिस्टम क्या कर रहा है, एंटीबॉडी बना रहा है। अब ये एंटीबॉडी एंटीजन के साथ साथ, मतलब इसको खत्म करेगा तो एंटीजन ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। बात समझ में आई? पैथोजन डिजीज कॉजिंग एजेंट है और एंटीजन एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग, एंटीजन ही एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करवाते हैं, ठीक है ना। तो ये एंटीजन को पहचान करके मार काट करते हैं ये। बात समझ में आ रही है, है ना। जैसे आजकल क्या चलता है कि अच्छा तुम हमारी कंट्री के, तुम यहाँ के, तुम वहां के, अच्छा तो चलो निकल जाओ तुम, है ना। तो <laughs> ये सब चीजें है ना, अपने लोगों को जाने देते हैं और दूसरे लोगों को मार देते हैं, ठीक है। इन कॉन्टैक्ट विद एंटीजन, जैसे ही एंटीजन के कॉन्टैक्ट में आते हैं, अब देखो यहां पर तुम्हें क्या चीज ध्यान रखनी है, इसको अभी डिटेल, डिटेल में भी करेंगे। टी सेल्स, टी सेल्स होते हैं, ठीक है, जिसे थाइमस सेल भी कहते हैं, और बी सेल्स होते हैं, दो होते हैं, टी सेल्स और बी सेल्स। टी सेल्स की तीन वैरायटी होती हैं, साइटोटॉक्सिक सेल्स, हेल्पर सेल्स और suppressor cells, suppressor T cells plus memory T cells, ठीक है। और साथ साथ में यहाँ पे क्या है, मेमोरी बी सेल्स है। अब समझो बात को, वहां पे भी डिटेल करूंगा, यहाँ पे बता देता हूं। साइटोटॉक्सिक सबसे पहले काम क्या करते हैं, helper T cells. Helper T cells क्या करेंगे, जो बी सेल्स होते हैं ना, प्लाज्मा सेल्स, इनको बनने में हेल्प करते हैं। बात समझ में आ गई। उसके बाद ये क्या करते हैं, बी सेल्स क्या करते हैं, साइटोटॉक्सिक सेल को बोलेंगे भैया आ गए हैं सब लोग, सब लोग मतलब डिजीज कॉजिंग एजेंट आ गए हैं, हमारे दुश्मन आ गए हैं, मारना चालू करो। अब ये भैया जो बी सेल्स होते हैं ना, ये, ये साइटोटॉक्सिक, साइटोटॉक्सिक है ना, साइटो सेल के लिए टॉक्सिक है ये, ये एक्टिवेट होके चालू है ना, चारों तरफ अंधाधुंध फायरिंग। इसको मतलब नहीं है कौन मर रहा है, साइटोटॉक्सिक को मतलब नहीं है कौन मर रहा है, मतलब समझ रहे हो। साइटोटॉक्सिक जो किलर सेल्स हैं ये, इसको पहचान के एंटीबॉडी तो बन गई, लेकिन जो एंटीबॉडी है फिर ये अंधाधुंध फायरिंग करती है, ये सबको ले डालेंगी। पैथोजन बगल में कोई हमारा सेल है अच्छा वाला, उसको ही मारेंगे, ये छोड़ती किसी को नहीं है। होता क्या है फिर, हुआ क्या फिर, अब ये साइटोटॉक्सिक सेल मारे जा रही है, मारे जा रही है, मारे जा रही है, और एक टाइम वो आ गया कि सब खत्म हो गए, ठीक है। अब फिर आती है सप्रेसर टी सेल्स, ये जाती हैं, कहती है भैया शांत हो जाओ, साइटोटॉक्सिक सेल को कहती है रुक जाओ अब तुम, अब नहीं मारना है, हमारे सेल मर रहे हैं अब तो। फिर ये सप्रेसर, सप्रेसर मतलब सप्रेस कर देगा, इस साइटोटॉक्सिक को जाके रोक देता है, सप्रेस कर देगा, अपना काम बंद करो अब तुम, ठीक है। फिर मेमोरी टी सेल्स भी होती है जो पहचान लेती है, अच्छा ये तुम थे, भविष्य में आए तो हम तुम्हें देख लेंगे फिर, ठीक है। तो ये इस तरह से काम करने का रहता है, पढ़ेंगे इसका थोड़ा सा और आगे। आगे आता है बी सेल में plasma cell, memory B cells होते हैं, ठीक है। प्लाज्मा सेल्स आगे जाकर के एंटीबॉडीज बनाने में हेल्प करते हैं ये। Antigen presenting cells, macrophages, B cells and dendritic cells, ठीक है ना। Antigen presenting cells, B cell में भी कुछ होते हैं जो एंटीजन को ले जा करके पकड़ा, अच्छा एंटीजन आ गया बॉडी तो बी सेल मारेगा नहीं, बी सेल ने उसको पकड़ा और ले जा करके साइटोटॉक्सिक के सामने रख दिया। साइटोटॉक्सिक ने कहा तू तो हमारा बॉडी का है नहीं, मर अब तू, तो मारना चालू, ठीक है, पढ़ेंगे अभी इसको। देन पैसिव immunity में क्या है, antibodies. Antibodies artificially produced outside, outside directly, है ना, आर्टिफिशियली बनाया फार्मास्यूटिकल कंपनी ने, और इंजेक्ट कर दिया जाता है बॉडी के अंदर, नो कॉन्टैक्ट विद पैथोजन। यहाँ पे पैथोजन से कॉन्टैक्ट होने का कोई वो नहीं है, मतलब कि पैथोजन के बाद बनेगा ऐसा नहीं है, वो डायरेक्टली क्या है, बाहर बना करके बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर दिया जाता है। सबसे अच्छा एग्जांपल है इसका टिटनेस वगैरह का, ठीक है ना। सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है इसका, टिटनेस का एग्जांपल सबसे अच्छा, ठीक है। अब इस चार्ट को अगर समझ लिए तो, तो अच्छी बात है, थोड़ा समझ में आया, थोड़ा समझ में नहीं आया तो हम आगे बढ़ रहे हैं, इसकी डिटेल करेंगे अभी। चलो आ जाओ। नाउ इन्नेट immunity शुरू करें। क्या कह रहा है, this type of immunity is present in an organism by birth, जन्म से होती है ये। Innate immunity include certain barriers, कुछ बैरियर्स होते हैं यहां पर, ठीक है, कुछ क्या होते हैं, बैरियर्स होते हैं, एंड डिफेंस मैकेनिज्म, और डिफेंस मैकेनिज्म होता है that keep foreign particle out of the body, जो बाहरी पार्टिकल्स हैं उनको बॉडी के बाहर रखती है। Our body, हमारी body has few natural barriers, कुछ हमारी बॉडी के नेचुरल कुदरती बैरियर हैं, to prevent the entry of pathogen, जो एंट्री ऑफ पैथोजन को रोक देते हैं। टाइप्स ऑफ बैरियर की बात करें कौन कौन से हैं, फोर टाइप्स के हैं। पहला है फिजिकल बैरियर, फिजिकल मतलब जो सामने से टच करके रोकेगा। This include skin, body hair, cilia, eye lashes, जो हमारे आंखों में कुछ चीजें ना कहीं पड़ती है तो सीधा आंखों के जो पलकों के आगे बाल निकले हुए हैं। द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, हमारा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, and the gastro intestinal tract, है ना, जो हमारा श्वास की नली है, सांस जैसे लेते हैं वहां पे सीलिया वगैरह पाए जाते हैं। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है, ठीक है ना, वहां पे पेट में जाकर के उस रास्ते में उसको रोक दिया जाएगा, किसी को भी एसिड वगैरह रहता है वहां पर। These form the first line of defence, वही बात जो वहां टेबल में थी वो यहां लिखी हुई है। The skin does not more than, the skin does not, does not, sorry, skin does more than providing us with fair और डार्क कॉम्प्लेक्शन। कह रहा है कि स्किन डज, स्किन करती है मोर देन, उससे भी ज्यादा, हमें केवल कलर और कॉम्प्लेक्शन देने के अलावा बहुत सारे काम करती है। ये नहीं कि हम गोरे और काले हैं तो स्किन दे रही है ना, स्किन हमको प्रोटेक्ट भी करती है। Our skin act as a physical barrier, ये फिजिकल बैरियर की तरह एक्ट करती है to the entry of pathogen. Physical barrier जैसे ना हम लोग गेट लगा दिया है ना, वो लगे होते हैं, फाटक लगा दिया जाता है तो कोई आ जा नहीं सकता, फिजिकल बैरियर हो गया वो, ठीक है। The mucus coating in our nose, हमारे नोज में अंदर क्या म्यूकस रहता है, ठीक है। And ear is protective barrier which trap the pathogen, वहां पे पैथोजन क्या होते हैं, ट्रैप हो जाते हैं, फंस जाते हैं, बिफोर it get inside, इससे पहले कि वो अंदर जाए, वहां फंस जाते हैं, म्यूकस बनेगा, छींक आएगी, छींक देंगे, सब बाहर आ जाता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये फिजिकल बैरियर जहां पे हम डायरेक्ट चीजों को टच करके हमारी बॉडी काम कर रही है। आगे आते हैं फिजियोलॉजिकल बैरियर। फिजियोलॉजिकल जो हमारा वर्किंग, हमारी बॉडी जो काम कर रही है। We know that our stomach use hydrochloric acid, है ना, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम कहाँ होता है, डाइजेशन में, और डाइजेशन क्या हो गया, अब फिजियोलॉजिकल कंडीशन होगी ना, काम कर रही है वो।
To break down the food, है ना, क्या काम करती है, खाने को तोड़ने का। Due to stomach, due to such a strongly acidic environment, इतना हार्ड एसिडिक एनवायरनमेंट होता है, most of the germs that enter our body, ज्यादातर जो कीटाणु हमारी बॉडी में एंटर करते हैं अलॉन्ग विद द फूड, खाने के साथ साथ, है ना, खाना खा रहे बताया था मैंने गोलगप्पे का एग्जांपल लेकर के, are killed before the further process is carried on, ये वहां पे उसके द्वारा मार दिए जाते हैं। किसके द्वारा? एचसीएल के द्वारा, ठीक है। Now saliva in our mouth, हमारे माउथ में जो सलाइवा है, थूक है जो, एंड टीयर्स जो आंसू होते हैं, also have the lysosome enzyme. Lysosome क्या होते हैं? इनके अंदर अच्छी खासी क्षमता होती है किसी भी चीज को डाइजेस्ट करके खा पी के खत्म कर देते हैं। That does not allow the growth of pathogen, क्योंकि उसको क्या करते हैं, काट पीट कर देते हैं, खा डालते हैं, even though they are exposed all day, ठीक है ना। अब सलाइवा वगैरह क्या है, मुंह हमारा हम लोग खा रहे हैं या नॉर्मल भी है, हम लोग बात कर रहे हैं तो हवा जा रही है, हवा के थ्रू कई सारे कीटाणु जाते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या है, लाइसोसोम एंजाइम जो होता है वो उनको मार के खत्म कर देता है। सेलुलर बैरियर, ध्यान रखना, फिजियोलॉजिकल हो गया, सेलुलर। अब सेल लेवल पे, सेल लेवल पे यानी कि सेल के लेवल पे किस तरह से काम होता है। In spite of the physical and physiological barrier, certain pathogen manage to enter the our body. आखिरकार इन दोनों को पार करते हुए कुछ कीटाणु फाइनली सेल के अंदर पहुंच गए, ठीक है ना। अब वहां क्या होगा, the cell involve in this barrier are leucocyte, WBC. कौन से सेल इन्वॉल्व होते हैं इस वाले बैरियर में? ल्यूकोसाइट सेल्स होते हैं, न्यूट्रोफिल इनका नाम है, लिम्फोसाइट्स, बेसोफिल, इस्नोफिल और मोनोसाइट्स। ये कुछ खास सेल्स हैं जो पैथोजन को मारने का काम करते हैं। इनका नाम याद कर लेना इंपॉर्टेंट है। All these cells are present in the blood and tissue, ये ब्लड और टिश्यू में पाए जाते हैं। Cells involve in innate immunity, अब कौन कौन से सेल्स हैं? फैगोसाइट्स, मैक्रोफेजेस, मास्ट सेल, ठीक है ना। ये ल्यूकोसाइट्स के अंदर पाए, ल्यूकोसाइट्स वाले सेल्स है ना, उनकी वैरायटी है ये। Phagocytes, macrophages, mast cell, neutrophil, eosinophil, basophil, natural killer cells, dendritic cells, ठीक है। फटाफट देख लेते हैं इसको हम लोग। Phagocytes, these circulate through the body, ये पूरी बॉडी में क्या कर रहा है, सर्कुलेट कर रहा है, घूम रहा है, and look for any foreign substance. जैसे गश्त लगती है ना, पुलिस गश्त लगाती है, फौजी गश्त लगाते हैं बॉर्डर पे, ये गश्त लगा रहे हैं पूरी बॉडी में और देखते हैं कोई बाहरी तो नहीं आ गया। दे इंगल्फ, खा जाते हैं उसे, and destroy it, defending the body against the pathogen, उसे खा पी के खत्म कर देंगे अगर मिल जाएगा तो ना। Macrophages, these have the ability to move across the walls of the circulatory system. इनके पास क्षमता होती है, जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसकी दीवार पार करके बाहर आ सकते हैं ये। They release certain signals as cytokines to recruit other cells at the site of infection. ये कुछ खास तरह के सिग्नल्स रिलीज करती हैं साइटोकाइन के, साइटोकाइन के रूप में, साइटोकाइन केमिकल होता है, जिससे कि कुछ और सेल को इन्फेक्शन ठीक करने के लिए रिक्रूट भर्ती करता है। एक तरह से मान लो नए सेल बना रहा है ताकि जहां इन्फेक्शन हो गया उसे ठीक करने के लिए।
Mast cell, these are important for healing wound, जख्म ठीक करने के लिए, एंड डिफेंस अगेंस्ट इन्फेक्शन, और वहां पर जो इन्फेक्शन होगा उसको ठीक करने के लिए। नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन यहाँ याद ना रहे तब भी चलेगा। न्यूट्रोफिल, these contain granules, इस दानेदार होता है ये, that are toxic in nature and kill any pathogen that comes in contact, है ना, ग्रेन्यूल्स होते हैं ये, टच में आएगा मार डालेगा। Eosinophils, these contain highly toxic protein that kill any bacteria और पैरासाइट इन कॉन्टेक्ट। इसके पास प्रोटीन्स होते हैं जो बहुत ही ज्यादा टॉक्सिक होते हैं बैक्टीरिया वायरस के लिए, हमारे लिए नहीं। Basophils, these attacks multicellular parasites, ये कई सारे पैरासाइट्स पे अटैक करता है, like the mast cell, these release histamine. Mast cell की तरह ये भी क्या रिलीज करते हैं, हिस्टामिन रिलीज करते हैं। नेचुरल किलर सेल, कुदरती killer cells, these stop the spread of infection by destroying the infected host cell. जो होस्ट सेल है, जो हमारी बॉडी का सेल है, इन जो इन्फेक्टेड हो चुका है, जिसके अंदर बैक्टीरिया वायरस घुस चुका है, उस सेल को ही मार डालेगा, भैया हटो चलो, ठीक है, और फिर हमको बचाएगा आगे इन्फेक्शन के फैलने से। Dendritic cell, these are located in the tissues, कहां पाए जाते हैं, टिश्यूज में, that are the point for initial infection, ये शुरुआत के इन्फेक्शन वाले पॉइंट होते हैं। These cells sense the infection and send the message to the rest of the immune system by antigen presentation, ठीक है। डेंड्राइटिक सेल्स क्या है, these are located in tissue that are the point of initial infection. सबसे पहले इन्फेक्शन जो होता है वो यही होगा, ठीक है। फिर ये क्या करेंगे, अच्छा बाहर का कोई आगे इन्फेक्शन हो गया, फिर ये मैसेज भेजेंगे, जाओ सेंस एक इन्फेक्शन है ना, and send the message to the rest of the immune system, दूसरे पूरे इम्यून सिस्टम मैसेज भेज देंगे, भाई कोई बाहरी आ गया है, तैयार हो जाओ, ठीक है ना। और कैसे भेजता है वो, एंटीजन प्रेजेंटेशन, एक एंटीजन ले जाकर के भेज देगा कि देखो ये एंटीजन है, तैयार हो जाओ। बिल्कुल सेम मैकेनिज्म जैसे यहाँ चलता है, बस लिखने का तरीका तुम लोगों को थोड़ा सा रहेगा कि क्या लिखना है, ठीक है। तो इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ ये नाम पक्का याद रखना। अब आते हैं साइटोकाइन बैरियर, सेलुलर हो गया ये साइटोकाइन, जो साइटोकाइन मैंने यहाँ नाम लिया था, ठीक है। आगे आते हैं, in case a cell in our body experience a virus invasion, अगर लगता है सेल को कि वायरस ने इन्वेजन मतलब हमला कर दिया है, it automatically secretes a protein, वो खुद से ही फिर एक प्रोटीन बनाएगा called interferon which forms a coating around the infected cell. देखो कितना अच्छा काम हो रहा है, हमारी बॉडी मजेदार चीजें करती है। ये मान लो एक सेल है, यहां पर क्या आ गया, वायरस आ गया, ये सेल खुद से ही एक खास तरह का केमिकल निकालेगी और अपने आप को कवर कर लेगी, दैट इज कॉल्ड, uh, इंटर, हाँ साइटोकाइन बैरियर, ठीक है ना। और उसको क्या कर लेगी, ये कवर कर लेगी, ठीक है, ओके, ठीक है, इसको हम लोग इंटरफेरॉन्स कहते हैं, ठीक है, कवर कर लिया इसको, and prevent the cells around it from further infection. और जो इसके आसपास के अच्छे सेल्स होते हैं, ये नॉर्मल सेल है, ये नॉर्मल सेल है, अब ये वायरस ना यहां दूसरे सेल को इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा, ये हमारे साइटोकाइन बैरियर कहलाता है। ये क्लियर है बातें, बात समझ में आ गई, ठीक है। ये इंटरफेरॉन नाम का केमिकल होता है। अब ये तो हो गया हमारा क्या बैरियर, यानी कि हमारे पास क्या हो गया फर्स्ट और सेकंड लाइन वाला। अब किस पे आ गए हम लोग, एक्वायर्ड पे आ रहे हैं। क्लियर है? चार्ट तो नहीं देखना, पॉज कर लो, फटाफट चार्ट देख लो। हम लोग एक्वायर्ड पे आ गए हैं।
एक्वायर्ड immunity क्या है या एडेप्टिव immunity क्या है? Is the immunity that our body acquire करती है और गेन करती है ओवर द टाइम. जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं, जैसे जैसे इन्फेक्शन हमको होता जाता है, हमारी बॉडी समझती जाती है अच्छा ये वाला कीटाणु इन्फेक्शन फैलाता है, ये वाला वायरस भी इन्फेक्शन देता है, उसको पहचानती चली जाती है। Unlike the innate immunity, this is not presented by birth. ये जन्म से नहीं होते हमारे अंदर, ये समय के साथ आते हैं। The ability of immune system to adapt itself to disease, है ना, जो क्षमता है इम्यून सिस्टम की कि वो ढाल लेती है अपने आप को डिजीज के according, to generate pathogen specific immunity. और पैथोजन स्पेसिफिक, अच्छा ये वाला है तो इसी को मारने के लिए खास अपना मैकेनिज्म सेटअप तैयार कर लेती है ना, तो इस टर्म्ड एज एक्वायर्ड immunity. इसीलिए इसे क्या कहा गया है, एक्वायर्ड कहा गया है, स्पेसिफिक कहा गया है। इस बैक्टीरिया को किल करने के लिए एक अलग मैकेनिज्म होगा, वायरस को मारने के लिए एक अलग मैकेनिज्म होगा, ठीक है। It is also known as adaptive immunity. Adapt, ढाला उसने अपने आप को, इसीलिए एडेप्टेशन से वर्ड आ गया एडेप्टिव immunity. क्लियर है बातें? Next, an individual acquires the immunity after the birth, hence is called the acquired immunity. कोई भी जो होता है वो बर्थ के बाद इसको एक्वायर करता है, इसीलिए इसे एक्वायर्ड immunity कहा जाता है। It is specific and mediated by antibodies. ये स्पेसिफिक होती है, किसी, हर किसी के लिए खास होती है, और कौन इसको किसके द्वारा किया जाता है, ये इसमें काम कौन करते हैं, एंटीबॉडीज और लिम्फोसाइट्स, ठीक है। एंटीबॉडी मैंने बताया सैनिक होते हैं। मेक द एंटीजन हार्मलेस, और फाइनली जो एंटीजन होते हैं उनको हार्मलेस कर लेते हैं, एक तरह से मान लो खत्म कर देंगे। The immune system of our body identifies the pathogen, हमारे बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है पैथोजन को आइडेंटिफाई करता है, ढूंढता है, which have encountered in the past. जो पास्ट में कभी मान लो किसी बैक्टीरिया ने अटैक किया है, हमारा इम्यून सिस्टम उसे पहचान लेता है, ठीक है। Our body start producing antibodies to engulf the pathogen and destroy its antigen. और फाइनली अगर नेक्स्ट टाइम वो वापस अटैक करेगा तो तुरंत पहचान लेती है, इससे पहले कि वो मल्टीप्लाई करे वो तुरंत आकर के उसे खत्म कर देती है, ठीक है। अब उसको इतना टाइम नहीं लगना कि पता नहीं ये शुरुआत में क्या होता है, कई बार जैसे हम लोग जो अभी पढ़ेंगे वैक्सीनेशन वगैरह में क्या होता है, शुरुआत में क्या होता है ये बता देता हूं मैं। वैक्सीन का मतलब ही क्या रहता है कि क्यों हमें कोई बीमारी दोबारा नहीं हो पाती, कुछ बीमारियां दोबारा नहीं होती हैं, सारी नहीं। तो देखो शुरुआत में क्या होता है, फर्स्ट अटेम्प्ट में, फर्स्ट अटेम्प्ट में जब एंटीजन होता है उसको शुरुआत में हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है ना, थोड़ा सा देख देख के काम करता है। वो जब तक इसको समझ पाता है कि ये बीमारी पैदा करने वाला है, उससे पहले ये मल्टीप्लाई कर चुका होता है एंटीजन और पूरी बॉडी में फैल चुका होता है। पहचान तो लेता है लेकिन उससे पहले ये क्या कर चुका है, मल्टीप्लाई और फैल चुका है। हमारा इम्यून सिस्टम मार तो रहा है उसको, लेकिन उससे पहले इतना फैल चुका है कि हमारे इम्यून सिस्टम पे भारी पड़ता है ये। अब इसने क्या किया, इसको रिकॉग्नाइज, मेमोरी कर ली, इसकी क्या कर ली, मेमोरी याद कर लिया। अब सेकंड टाइम जब आता है, सेकंड टाइम आया एंटीजन, ठीक है, अब ये इसको पहचानता है, अच्छा तू फिर आ गया। अब उसको इससे पहले कि वो मल्टीप्लाई करे, इम्यून सिस्टम खत्म, ठीक है, एकदम जकड़ लेगा उसे, मारेगा, पकड़ेगा और काट कूट के खत्म कर देगा, इससे पहले कि मल्टीप्लाई करे, तो वो हमको होता ही नहीं इसीलिए, ठीक है ना। यही सेम काम हम वैक्सीन में करते हैं, ठीक है। वैक्सीन का भी और डिटेल में देखेंगे, अभी फिलहाल हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर मेमोरी वाली बात कर ली, okay. When encounter the first time, जब वो पहली बार इनकाउंटर करता है, it is called primary response. उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी रिस्पॉन्स कहते हैं। कई बार उतना इफेक्टिव नहीं होता है। Once a body gets use to these pathogen, जब वो उसको यूज टू these, अब उसको यूज कर लिया, पहचान लिया, antibodies are ready to attack them for the second time. अब एंटीबॉडीज रेडी हैं, पहले से कुछ रेडीमेड बनके तैयार रहती हैं कि ये आया तो खटाक से मारना है, ठीक है। And known as naturally acquired immunity, इसको हम लोग क्या कहते हैं, नेचुरली एक्वायर्ड immunity. क्लियर है बातें? आते हैं आगे। The acquired immunity in our body has certain special features of acquiring immunity, ठीक है। खास खास फीचर क्या है, ये नहीं भी याद करो तब भी चल जाएगा। खास फीचर क्या है, स्पेसिफिसिटी, स्पेसिफिक होते हैं। Our body has the ability to differentiate between the different types of pathogen, whether it is harmful or not, and advise and devise a way to destroy them, ठीक है ना। स्पेसिफिसिटी, हमारे इम्यून सिस्टम के पास क्षमता होती है कि वो डिफरेंशिएट कर सके, अलग पहचान कर सके कौन सा पैथोजन हार्मफुल है कौन सा नहीं है, एंड डिवाइस अ वे, और एक डिवाइस करना एक तरीका ढूंढती है कि उनको मार सके। Diversity, our body can detect vast variety of pathogen. Diversity, बहुत सारे अलग अलग तरीके के पैथोजन को अलग अलग तरीके से पहचान सकते हैं, अलग अलग तरीके ढूंढती है उन्हें मारने का। Ranging from protozoa to virus, है ना, किंगडम पढ़ रखे हैं, प्रोटोजोआ मलेरिया वगैरह था, और फिर फाइनली वायरस तक सबको मारने के तरीके हैं इसके पास। Differentiate between self and non self, लो खुद के सेल्स को दूसरे सेल को पहचानती है, तभी तो हमारा इम्यून सिस्टम हमारे सेल्स पे अटैक नहीं करता। लेकिन हाँ, कई बार एक बीमारी हो जाती है, क्या नाम है उसका, auto immunity, that is dangerous, है ना। टाइप डायबिटीज की एक टाइप थी, उसमें भी ऑटो immunity हो जाती है, हमारा इम्यून सिस्टम हमारे सेल्स को मारता है। खैर, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर क्षमता है सेल्फ और नॉन सेल्फ, हमारे सेल्स कौन से हैं, बाहर के सेल्स कौन से हैं, उनको पहचानने की क्षमता होती है। और body has the unique ability to differentiate between its own cells and foreign cells. बाहरी सेल्स कौन से हैं और खुद के सेल्स कौन से हैं, उसको पहचानने की क्षमता होती है। इट इमीडिएटली, यह तुरंत स्टार्ट कर देती है rejecting any foreign cells in the body. ये तुरंत ही क्या करती है, रिजेक्ट कर देगी। यही वजह होती है कि जब ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है तो हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम होता है उसको शायद पंद्रह दिन बीस दिन के लिए, महीने भर के लिए इंजेक्शन लगा के सप्रेस कर दिया जाता है, जिससे कि वो जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट होके आया है उसको कोई नुकसान ना हो। Memory, once our body encounter a pathogen, एक बारी इनकाउंटर मतलब मुठभेड़ हो गई पैथोजन से, इट एक्टिवेट्स, है ना, इनकाउंटर कहते हैं मुठभेड़ होना, it activate the immune system to destroy it, वो इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर देती है आगे के लिए कि जब भी कहीं फर्दर आएगा तो उसे मार देना है। It also remembers what antibodies were release, उसको यह भी याद होता है कि कौन सी एंटीबॉडी छोड़ी थी उसको मारने के लिए, तभी तो मरेगा ना वो, ठीक है। रिलीज एंटीबॉडीज कई टाइप की होती हैं, ठीक है, देखेंगे हम लोग। Release in response to that pathogen so that the next time it enters a similar procedure is followed by the body to eliminate it, ठीक है। तो कह रहा है उसको याद रहती है सारी बातें कि जब पिछली बार मुठभेड़ हुई थी तो किस एंटीबॉडी से वो मरा था, वही एंटीबॉडी वो दोबारा रिलीज करता है जिससे कि वो एलिमिनेट हो जाए, मर जाए। बात समझ में आ गई? Cells involve in acquired immunity, B cells, T cells जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, साइटोटॉक्सिक, किलर सेल, वो सब बता रहा था मैं, देखो यहाँ पर आ गए। जो एक्वायर्ड immunity होती है इसमें दो टाइप के सेल्स होते हैं, एक होते हैं बी सेल्स और एक होते हैं टी सेल्स। बी सेल्स क्या है? I attack invader outside the cell, I attack infected cells. T cells क्या है? इन्फेक्टेड सेल्स को अटैक करता है, ये बाहरी जो सेल्स होते हैं उनको किल करता है, ठीक है। ये जस्ट याद रखने के लिए है कि बी सेल्स क्या है, जो बाहरी आए हुए होते हैं उनको, और ये जो अंदरूनी होते हैं उनको मारता है खास करके। अब बी सेल की बात कर लें तो develop in the bone marrow, important है बी सेल्स, तभी बी नाम पड़ा हुआ है ना। सेल तो एक ही जगह से निकलते हैं, कुछ बोन मैरो में बनते हैं और कुछ थाइमस में, तो बोन मैरो वालों को बी सेल्स और थाइमस वालों को टी सेल्स कहा जाता है। These cells are activated on their encounter with the foreign agent. ये सेल कैसे एक्टिवेट हो जाएंगे? जैसे ही कोई फॉरेन एजेंट इनको दिख जाएगा। The B cells immediately differentiate into plasma cells. ये तुरंत ही जैसे ही इसने फॉरेन पार्टिकल से मुठभेड़ हुई इसकी, इसने कहा अरे ये कोई बाहरी आ गया, तुरंत ये बदल जाता है, डिफरेंशिएट हो जाएगा किसमें? प्लाज्मा सेल्स में। और वो जो प्लाज्मा सेल्स होते हैं which produce antibodies specific to that foreign particle, ऐसे एंटीबॉडीज बनाता है जो उस फॉरेन पार्टिकल को किल कर दे, और सो कॉल्ड एंटीजन, उस फॉरेन पार्टिकल को हम लोग क्या कहते हैं? एंटीजन कहते हैं। These antibody attach to the surface of the antigen और फॉरेन एजेंट, उसके सरफेस पे जुड़, जुड़ जाते हैं। These antibody detect any antigen in the body and destroy it. ये एंटीबॉडी फिर उस पूरा सर्च करेंगे बॉडी में कहीं और तो नहीं है, और उसको मार देंगे। The immunity dependent on B cell is called humoral immunity. ये अभी आगे आने वाला है। ह्यूमोरल मतलब होता है ये हमारे ब्लड में होते हैं, इसीलिए ह्यूमोरल। जो ह्यूमर होता है, एक वर्ड आता है ह्यूमर, ठीक है ना, ह्यूमर जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है हमारी बॉडी का जो फ्लूइड होता है, ठीक है, इसीलिए ये फ्लूइड में पाया जाता है, इसीलिए इसे ह्यूमोरल immunity कहा जाता है। क्लियर है? ये बी सेल्स की बातें हो गई। नाउ टी सेल्स को समझ लें थोड़ा सा हम लोग। They originate in the bone marrow, bone marrow and develop in the thymus. पैदा तो बोन मैरो में होते हैं, दोनों ही बोन मैरो में होते हैं, वो वाले बोन मैरो में मैच्योर भी हो जाते हैं, ये मैच्योर होते हैं आकर के थाइमस में। T cells differentiate into helper cells, cytotoxic cells and regulatory cells, या इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सप्रेसर सेल भी कह देते हैं। These cells are released into the blood stream, ये कहां छोड़ दिए जाते हैं? खून में छोड़ दिए जाएंगे। When these cells are triggered by an antigen, जब किसी एंटीजन के द्वारा ये ट्रिगर्ड कर दिए जाते हैं, काम करना शुरू करते हैं, helper T cells release cytokines. Helper T cells क्या रिलीज करते हैं? साइटोकाइंस रिलीज करते हैं, that act as a messenger. और ये साइटोकाइंस कैसे एक्ट करेंगे? मैसेंजर की तरह। These cytokines initiate the differentiation of B cells. अब ये जो साइटोकाइंस हैं ये भी जाकर के किसको? बी सेल को ही एक्टिवेट कर रहे हैं, समझ रहे हैं बात को। और B cells in plasma cells which release antibodies against the antigen. अब ये बी सेल्स हैं वो बदल जाते हैं किसमें? प्लाज्मा सेल्स में। प्लाज्मा सेल्स क्या रिलीज करेगी? एंटी, एंटीबॉडीज रिलीज करेगी। अब द साइटोटॉक्सिक टी सेल्स, यानी कि यहां पर देखो दो तरीके से काम हो रहा है। जो हेल्पर टी सेल था हेल्पर टी सेल, ठीक है ना, उसने क्या किया, बी सेल को एक्टिवेट किया, ठीक, उसका काम खत्म। जो साइटोटॉक्सिक सेल है, जो साइटोटॉक्सिक सेल है kills the cancer cell. Cancer cell मतलब डिजीज कॉजिंग एजेंट, उनको किल करना शुरू करता है। Regulatory T cells regulate immune reaction, immune regulate करता है, कम ज्यादा, खत्म हो गया सारे एंटीजन तो उसे रोक देगा, नहीं खत्म हुए तो चलने देगा उसे, ठीक है। तो रेगुलेटरी है, इसको हम सप्रेसर सेल भी बोल देते हैं कई बार। अब आते हैं हम लोग types of acquired immune system, ठीक है। अब एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम में क्या क्या चीजें थी वो तो खत्म हो गया, ठीक है। अभी हमने यहां पे देखा था, चार्ट को फिर से देख लो तुम लोग, ठीक है ना। तो हमारे पास first line, second line, third line defence क्या हो गया, खत्म हो गया। लेकिन हम लोग जो एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम है इसको फर्दर दो टाइप से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक तो एक्टिव पैसिव वाला था, वो तो बात अलग हो गया। इसका जो मोड ऑफ एक्शन है, ठीक है, इसका क्या है, जो काम करने का तरीका, यहां लिख लो according mode of action, according mode of action के देखते हुए एक है ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स, जो मैंने भाई बताया था कि जो हमारा ब्लड स्ट्रीम में, हमारे ह्यूमर में चीजें चल, आ, काम करती हैं, और एक होता है सेल मेडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स, यानी कि जो सेल <coughs> इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्स करता है, मतलब जो हमारा सेल के द्वारा इम्यून सिस्टम क्रिएट किया जाता है वो सेल मेडिएटेड, और ह्यूमर के द्वारा होगा तो ह्यूमोरल, ठीक है। आप समझ लेते हैं इसको। The antibodies produced by B lymphocytes, ठीक है, जो बी सेल्स होते हैं उनके द्वारा जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस की जाएंगी are present in the blood cells and they are transported all over the body, और ये पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट किए जा रहे हैं। कहां? ब्लड, ब्लड है तो humour. This is why it is called humoral immune response as it consist of an antibody produced by the lymphocyte, ठीक है ना। और इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स कहते हैं। अब क्या कह रहा है, when an antibody on a B cell binds with an antigen, जब कोई एंटीबॉडी बी सेल पे बाइंड करता है एंटीजन को, humoral immunity comes into play. तो वही सारी कहानी आ गई। अब यहाँ पर सिंपल है समझना था कि इसे ह्यूमोरल क्यों कहते हैं। अब कोई एंटीजन आके इसे जुड़ेगा तो एक्टिवेट हो जाएगा। The antigen is internalized by the B cell and presented on the, अब जो एंटीजन है, अच्छा बी सेल तो एंटीबॉडी निकाल के काम करना शुरू कर देगा। अब बी सेल अकेला काम क्यों करे, वो उसको क्या कर लेगा, अपने अंदर ले लेगा, किसको, एंटीजन को, और ले जा करके किसको दिखा देगा, हेल्पर टी सेल को, कि भाई देखो कोई आ गया है। हेल्पर टी सेल का अच्छा ऐसी बात है, आ गया कोई बात नहीं, दिस, ठीक है, helper T cell, this activate the B cell, ये फर्दर बी सेल को एक्टिवेट करता है। The activated B cell grow and produce plasma cells. फिर क्या होता है, बी सेल्स ग्रो करेंगे, प्रोड्यूस करेंगे क्या, plasma cells. These plasma cell release antibodies. अब ये क्या करेंगे, एंटीबॉडीज को रिलीज करेंगे इन द ब्लड स्ट्रीम। सारा काम हमारे ब्लड के थ्रू हो रहा है। The memory B cells retain, अब जो मेमोरी बी सेल्स होते हैं retain the information about the pathogen. जो मेमोरी बी सेल्स हैं उस पैथोजन के बारे में सारी इंफॉर्मेशन रख लेते हैं to prevent a way To prevent any disease caused by that pathogen in the near future, जिससे कि अगर फ्यूचर में कोई डिजीज होता है तो उसको वो उसके खिलाफ काम कर सकें। तो ये इस तरीके से ह्यूमोरल का काम रहता है। बात समझ में आ रही है? नाउ सेल मेडिएटेड, सेल में क्या हमारा हेल्पर जो टी सेल्स वगैरह थे, तो टी सेल वाला काम सेल मेडिएटेड है और बी सेल का ह्यूमोरल मेडिएटेड हो जाएगा। Cell mediated immunity is initiated by the T helper cells. यहाँ पे इसको एक्टिवेट कर देता है, देखो है ना, टी सेल के दोनों काम हो गए। एक तो इसने T cell further B cell को फिर और एक्टिवेट करता है, ठीक है। अब दूसरा भी काम करता है टी सेल। जो टी सेल्स होंगे, the helper T cells, the cytotoxic T cells eliminate the infected. एक तो ये सेल एक्टिवेट हो गए, साइटोटॉक्सिक सेल्स क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे इन्फेक्टेड सेल को from the body by releasing toxin, thereby promoting apoptosis और प्रोग्राम सेल डेथ। तो साइटोटॉक्सिक टी सेल्स क्या करते हैं, एपोप्टोसिस, सेल को मारना स्टार्ट कर देंगे जिसके अंदर इंफेक्शन है। The T helper cells help to activate other immune cells. जो हेल्पर टी सेल्स होते हैं ये दूसरे इम्यून सेल्स को एक्टिवेट करने में हेल्प करते हैं। The T lymphocytes are capable of recognizing whether tissue or an organ is from our body or foreign body. T lymphocytes होते हैं, उनके अंदर क्षमता होती है, वो रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि जो टिश्यू या ऑर्गन है वो हमारा है या बाहर का है। This is the reason why we can not transplant and implant the organs into our body. तो ध्यान रखना, जो टी लिम्फोसाइट्स है उनके अंदर ऑर्गन को पहचानने की, टिश्यू को पहचानने की क्षमता होती है, बी के अंदर नहीं था। तो ध्यान, ध्यान रखना कि कौन से वाले सेल्स को हमें सप्रेस करना पड़ता है इम्यून सिस्टम से, तो पूरे को ही करना पड़ता है क्योंकि ये जाकर के बी को एक्टिवेट कर सकता है। तो फिलहाल मेन कौन है यहाँ पे, टी के अंदर क्षमता होती है, बी के अंदर डिजीज वाला हो गया, इसके अंदर टिश्यू और ऑर्गन को पहचानने की क्षमता है, ठीक है। आगे आते हैं, okay, this is the reason why we can not transplant and implant the organ into our body. यही रीजन है क्योंकि ये पहचान लेते हैं, इसीलिए हम लोग डायरेक्ट ट्रांसप्लांट या इंप्लांट नहीं कर सकते। Even if you find the donor, अगर हमें डोनर मिल भी गया है तब भी हम डायरेक्ट काम ये नहीं कर सकते, ठीक है। With the same blood group because of our body might reject the transplant organ. सब कुछ सेम ही मिल गया, ब्लड ग्रुप वगैरह मैच कर गया सब कुछ, तब भी हमको ट्रांसप्लांट करने में दिक्कत आती है क्योंकि ये हेल्पर टी सेल्स दिक्कत करते हैं, मतलब T lymphocyte cells. The T cells quickly recognise the tissue और एन ऑर्गन, वो तुरंत पहचान लेते हैं as a foreign and do not allow it to become a part of the body, और अलाउ नहीं करते कि हमारी बॉडी का पार्ट बने। This is why transplant receives, uh, receivers have to take immunosuppression medication for the rest of their life. तो उन्हें टाइम टाइम पर इम्यूनोसप्रेसर लेना पड़ता है, वो खुद की बॉडी ताकि डैमेज ना हो जाए। This response is controlled by the T lymphocyte. ये रिस्पॉन्स कौन कंट्रोल करता है, टी लिम्फोसाइट रिस्पॉन्स को कंट्रोल करते हैं। तो ध्यान रखना यहाँ पर सेल मेडिएटेड में टी वाले हैं, सेल मेडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स होता क्या है, जो सेल के द्वारा किया जा रहा है। ह्यूमोरल में कौन है, जो ह्यूमर ब्लड के द्वारा कंट्रोल, ब्लड के अंदर सारे सेल्स मौजूद हैं वो कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। आगे आते हैं अब टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड immunity. अब टाइप्स की बात करें तो हम्म, एक मिनट, हाँ वो हो गया मोड ऑफ एक्शन के अकॉर्डिंग और ये हो गया अपना उसके अकॉर्डिंग कि नेचुरल है या बाहरी है, खुद हमारी बॉडी बना रही है या है ना। तो यहां पर आ जाएगा इसका, हम लोग बात कर सकते हैं आ, ओरिजिन के बेस पर, ठीक है। एक्टिव immunity और एडेप्टिव immunity जो हमारी बॉडी खुद बनाती है। Active immunity involve the direct response of a foreign antigen. Foreign antigen आएगा और हमारी बॉडी उसके ऊपर डायरेक्ट रिस्पॉन्स करती है। In the case of acquired और adaptive immunity system the body remembers the pathogen. यहां पर बॉडी क्या करती है, पैथोजन को याद भी रख कर लेती है। It has encountered in the past, जो पास्ट में उसको मिला था। This is a direct result to, uh, of the active immune system, और ये डायरेक्ट रिजल्ट होता है। तो यानी कि यहां पर क्या है, सीधी सी बात कहना चाह रहा है, एक्टिव immunity डायरेक्ट रिस्पॉन्स करती है, यानी कि हमारी बॉडी का सिस्टम यहाँ पे वही आ गया कि बॉडी का सिस्टम डायरेक्ट उसके ऊपर काम करेगा, ठीक है ना। एंटीजन, एंटीजन आएगा हमारी बॉडी में, हमारा इम्यून सिस्टम उसको अटैक करके मारना शुरू करेगा, ठीक है ना, और उसको याद भी कर लेता भविष्य के लिए। Active immunity occur when we are in contact with the pathogen और इट्स एंटीजन। ये तभी एक्टिव होती है जब हम किसी पैथोजन के टच में आते हैं, यानी कि ये एंटीबॉडी तभी निकालेगी जब कोई पैथोजन आएगा। बात समझ में आई? अब antigen stands for antibody generator. तो हम लोग एंटीजन को क्या कहते हैं, एंटीजन क्या होते हैं, एंटीबॉडी को जनरेट करने वाले, एंटीबॉडी जनरेटर। बता चुका हूं मैं अभी एंटीजन क्या होते हैं। It is with the help of antigen released by the pathogen that our body tackles the pathogen. ठीक है, पैथोजन अगर एंटीजन रिलीज ना करे तो एंटीबॉडी भी रिलीज नहीं होंगी। पैथोजन का बताया था ना, पैथोजन क्या होता है, डिजीज कॉजिंग एजेंट, और उन्हीं के ऊपर क्या निकले होते हैं, एंटीजन्स निकले हुए होते हैं। So what our body does is it start producing antibody to attack the pathogen based on its antigen. तो पैथोजन के एंटीजन को पहचान करके वो पैथोजन को मारती है, पैथोजन को डायरेक्ट नहीं पहचानती वो। When this happen for the first time it is called primary response. तो कहीं ना कहीं बातें मिली जुली पुरानी वाली आ रही हैं, ठीक है, पहले ही पढ़ चुके हैं, बस यहां पर क्या हम इसको डिफरेंशिएट करते चल रहे हैं, क्लासिफाई करते चल रहे हैं। पैसिव immunity, पैसिव में क्या है, passive immunity involve the immune response by the antibodies attained from outside the body. बाहरी, मैंने बताया टिटनेस का एग्जांपल दिया था, जो बाहर से डायरेक्ट एंटीबॉडीज दी जा रही है, है ना, एंटीबॉडी को डायरेक्ट डाला जा रहा है। While active immunity may protect us from the disease for a lifetime, passive immunity is the more short term. Active immunity क्या करती है, रिमेंबर कर लेती है, जिंदगी भर हमको बचाएगी। लेकिन जो पैसिव immunity है उसमें क्या एंटीबॉडीज डाले, टिटनेस का इंजेक्शन जैसे छह महीने के लिए काम करता है, वो एंटीबॉडी जब तक बॉडी में थे ठीक, वो मर के खत्म हो गए, हमें वापस से नए एंटीबॉडी चाहिए होते हैं, फिर वो बाहर से लेने पड़ते हैं हमको। तो ये शॉर्ट टर्म के लिए काम करते हैं, एक्टिव वाले लॉन्ग टर्म के लिए पूरी जिंदगी काम करते हैं। पैसिव immunity डेवलप इमीडिएटली, ये तुरंत डेवलप होती है, and our body could begin its attack on the pathogen right away, ठीक है ना। पैसिव होता है, तुरंत लगाया वो तो तुरंत रेडीमेड है, तुरंत ही मार्केट चालू कर देंगे वो, है ना। एक्टिव में क्या होता है, थोड़ा टाइम लगता है, पहचानेगी, फिर वो पैदा करेगी, फिर जाके वो अटैक करेंगे। अब एडेप्टिव immunity या active immunity naturally acquired, active passive naturally में क्या होंगे, naturally antigen enter the body which trigger the production of antibodies and specialised lymphocytes. ये हो गया नेचुरली में एक्टिव। पैसिव में क्या होगा, नेचुरली, अच्छा इसको समझने थोड़ा सा, यहां बच्चा कंफ्यूज कर सकता है।
नेचुरली एक्वायर्ड, आर्टिफिशियली एक्वायर्ड। अब देखो नेचुरली एक्वायर्ड, एक्टिव का, एक्टिव का मतलब क्या होता है, हमारी बॉडी खुद से पैदा कर रही है। पैसिव का मतलब क्या होता है, बाहर से। अब बाहर से क्या कुदरती तरीके से भी हम लोग ले सकते हैं? तो है यस, ये तो एक्टिव तो समझ में आ गया कि एंटीजन जाएगा, हमारी बॉडी बनाएगी। कुदरती तरीके से एंटीबॉडीज कहां से आती बिना इंजेक्शन के? तो देखो यहां पर, यहां पर सबसे, सबसे क्या होता है, प्लेसेंटा से एंटीबॉडीज कहां जाती हैं, मदर से बच्चे में जा रही हैं। ये सबसे अच्छा एग्जांपल है, ठीक है ना। Naturally few antibodies passes from mother to foetus through placenta passively, ये नेचुरली जा रहा है, ये एग्जांपल याद रखेंगे। अब आर्टिफिशियली हम लोग जो वैक्सीन बनाते हैं, ठीक है ना, antigens are introduced into, into the body through vaccines to trigger immune response. Vaccine में भी क्या होते हैं, एंटीजेंस होते हैं, बहुत ही कम मात्रा में, इतनी मात्रा में होते हैं कि वो हमारी बॉडी को बहुत ज्यादा असर नहीं करते, लेकिन हमारी बॉडी का, अ, इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। यही वजह होती है जब वैक्सीन लगती है बच्चे को तो बुखार आता है, फिर ऑटोमेटिक उतर जाता है, क्योंकि बुखार किस लिए आता है, हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम उसको कवर कर रहा होता है और कवर कर लेता है, इसीलिए वो बाद में अपने आप बुखार उतर जाता है। तो वो इतनी जो एंटीजन होता है वैक्सीन के अंदर इतनी लाइट क्वांटिटी में होता है या मरे हुए टाइप के रहते हैं कि केवल वो हमारे इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करने के लिए होता है। अब आर्टिफिशियल में पैसिव आ जाए तो इसको हम कहते हैं परफॉर्म्ड एंटीबॉडीज, रेडीमेड बनी बनाई एंटीबॉडीज, है ना, in immune serum are introduced by the injection. तो ध्यान रखना, नेचुरली एक्वायर्ड के भी एक्टिव पैसिव हैं, आर्टिफिशियली एक्वायर्ड के भी एक्टिव पैसिव हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन होगी यहां पर, ठीक है ना। नेचुरल तरीके से बॉडी बनी, नेचुरल तरीके से बाहर से बॉडी आई, आर्टिफिशियल तरीके से बॉडी को, इम्यून सिस्टम को ट्रिगर किया गया, आर्टिफिशियल तरीके से एंटीबॉडी को बॉडी में डाला गया। क्लियर है बातें? ठीक है, तो यही सब था immunity के बारे में, types of immunity को लेकर के क्वेश्चन यहाँ पे आएगा ही आएगा। ऑटो immunity में बता चुका हूं क्या था। Sometimes, sometimes the immune system attack its own tissue. Immune system कई बार हमारे खुद के ही टिश्यूज के ऊपर क्या करता है, अटैक करता है, and organs instead of the foreign antigen, this is called auto immunity, है ना। बाहर के बजाय वो अपने ही सेल्स और टिश्यूज को डैमेज करना स्टार्ट करता है। Type 1 diabetes is an example of auto immune disease, ठीक है ना। टाइप 1 डायबिटीज, डायबिटीज के बारे में पढ़ेंगे हम लोग सेकंड ईयर में, तो वहां पे तुमको और चीजें समझ में आ जाएंगी कि किस तरीके से जो इंसुलिन प्रोड्यूसिंग सेल्स होते हैं उनको ये डैमेज कर देते हैं ऑटो immunity में। vaccines के बारे में पढ़ लें, vaccines क्या होते हैं। तो वैक्सीन देखो क्या होता है, सिंपल सी बात है, अभी अभी बताया था। वैक्सीन क्या है, इसके अंदर क्या होते हैं, एंटीजेंस। जो वैक्सीन लगती है हमको, ओरल सॉल्यूशन डाला जाता है या इंजेक्शन लगाया जाता है, उसके अंदर होते हैं एंटीजेंस कह लो या पैथोजेंस कह लो, हाँ वो बैक्टीरिया वायरस होते हैं उसके अंदर, ठीक है, लेकिन मरे हुए या अधमरे कैसे होते हैं, किल्ड मतलब मरे हुए, और अधमरे के लिए बात बोली जाती है अटेन्यूएटेड।
वर्ड आएगा अभी। तो ये दोनों ही अवस्था में हमारी बॉडी इनको देख करके मारने के लिए तो एक्टिव हो जाती है, बट ये हमारी बॉडी को डिजीज कॉज नहीं कर पाते हैं। और एक बार हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम इनको देख करके एक्टिवेट हो गया, अच्छा ये भी था, ये भी होते हैं, तो भविष्य में जब कभी हमको वो वाली बीमारी वाले बैक्टीरिया वायरस अटैक करते हैं, जैसे पोलियो वायरस भविष्य में कभी अगर आया पोलियो ड्रॉप पीने के बाद, तो हमारी बॉडी पहले से रेडी है कि भाई इसका तो हमने देखा था, हमारी बॉडी में आया था, हमने उसे मार दिया था, ठीक है। तो यही है वैक्सीन, बस और कुछ नहीं है। It is a preparation that is administered, दी जाती है एज बाय इंजेक्शन, ठीक है, to stimulate the body immune response. हमारी बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स क्या हो जाए, एक्टिवेट हो जाए against a specific infection agent और डिजीज। अब प्रॉपर तुमको समझ में आ गया क्या होता है वैक्सीन। और vaccine is made up of antigen का बना होता है of the pathogen that cause the disease, जो डिजीज कॉज करते हैं ऐसे पैथोजन्स के एंटीजन का बनाते हैं हम लोग। Vaccines वर्क बाय, कैसे काम करते हैं, exposing you to the small and safe amount of weakened. ये कैसे काम करती है, हमको एक्सपोज, एक्सपोज मतलब हमको दी जाती है बहुत थोड़ी क्वांटिटी में, स्मॉल अमाउंट में, जो वीक और मरे हुए या इनएक्टिव और बायोसिंथेटिक बैक्टीरिया, बायोसिंथेटिक मतलब जो हमारी बॉडी के अंदर है या वायरस, दिस प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट मतलब एक्टिवेट करता है तुम्हारे इम्यून सिस्टम को टू रिकॉग्नाइज द पैथोजन, की पैथोजन को पहचान ले और defend you from the certain disease, ठीक है। अब क्या है, उसने पहचान लिया है, भविष्य में कभी ऐसा होगा ये लोग अटैक करेंगे तो हमारी बॉडी उनको पहचानती है और जानती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बताया था स्मॉल पॉक्स का, small pox vaccine contain the antigen of pathogen causing small pox disease, ठीक है। जो स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन होती है उसके अंदर एंटीजन होते हैं उसी पैथोजन के जो डिजीज पैदा करते हैं। When a person is vaccinated, जब पर्सन को वैक्सीन लगा दी जाती है विद स्मॉल पॉक्स वैक्सीन के साथ, the antibody producing cells are stimulated, antibody produce करने वाले सेल एक्टिवेट हो जाते हैं, that produces small pox antibody, और वो हमारी बॉडी में स्मॉल पॉक्स की एंटीबॉडी को बना देती है। दस, इस प्रकार the body is protected against the disease, इस प्रकार बॉडी को डिजीज के खिलाफ बचाया जाता है जो कि भविष्य में हमको हो सकती है। वैक्सीनेटिंग पैथोजन, पैथोजेनिक माइक्रोब्स, जो vaccinating pathogenic microbes into our body deliberately, deliberately यानी कि जानबूझकर, produces a similar response and is termed as artificial और acquired immunity. Artificially acquired है ना, जब हम वैक्सीन करते हैं तो बिल्कुल वैसा ही रिस्पॉन्स क्रिएट करता है जैसे कि मान लो रियल में कोई पैथोजन हमारी बॉडी में आ गया है, इसीलिए हम इसको आर्टिफिशियली एक्वायर्ड immunity कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्टिफिशियली एक्वायर्ड immunity. क्लियर है? आगे आते हैं। Now types of vaccine. Types of vaccine की बात करें तो जैसे मैंने बताया था लाइव अटेन्यूएटेड, जिंदा अधमरे, ठीक है, इनएक्टिव और डेड, इनएक्टिव जो एक्टिव नहीं है या मरे हुए हैं, ठीक है, कॉन्जुगेट और सबयूनिट वैक्सीन, इसमें हम लोग ना उसका कोई पार्ट ले लेते हैं। डीएनए और एमआरएनए वैक्सीन, डीएनए एमआरएनए की हेल्प से करते हैं। वायरल वेक्टर वैक्सीन, वायरल जो वायरल, वायरस फैलाता है, और टॉक्सिन्स जो वो लोग टॉक्सिक केमिकल पैदा करते हैं, ठीक है। समझ लेते हैं फटाफट इसको हम लोग।
तो live attenuated, live vaccine contain a weakened और अटेन्यूएटेड, अधमरे form of an infection agent. जो इंफेक्शियस एजेंट होता है बैक्टीरिया वायरस, वो वीक या अधमरे होते हैं। Live in the term live vaccine is a bit misnomer. Misnomer मतलब लाइव मतलब जिंदा, ये एक मिसनॉर्मर है, एक्चुअल में वो जिंदा नहीं है, है ना, बिल्कुल जिंदा नहीं होते हैं। एग्जाम्पल ऑफ एक्टिव या लाइव वैक्सीन में कौन है? Measles, mumps, rubella, MMR, chicken pox, shingles और स्मॉल पॉक्स। इनएक्टिव और डेड वैक्सीन में इनएक्टिव, डेड और inert vaccine contain pathogens that can not multiply, वो मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, मर चुके हैं, and can not cause a disease, disease पैदा नहीं कर सकते। However your immune system is still able to recognise and attack this inactive pathogen to build immunity. Antigen तो इनके ऊपर है ही ना, उनको पहचान करके एक्टिव हो जाता है हमारा इम्यून सिस्टम कि अच्छा ये आया है, एक्टिव हो गया, बस अब वो भविष्य में कभी जिंदा आएंगे तो उनको मारेगा ये। इसके एग्जाम्पल में कौन कौन है? Flu shot, polio, rabies, whooping cough, ठीक है, इसे पर्टुसिस भी कहते हैं। कॉन्जुगेट और सब यूनिट वैक्सीन, कॉन्जुगेट मतलब क्या होता है? किसी का पार्ट जुड़ना, सब यूनिट किसी का हिस्सा। These biosynthetic vaccines only contain fragments of the pathogen, pathogen का कुछ पार्ट ले लेते हैं हम लोग। This helps the immune system develop a response to a specific piece of pathogen. Pathogen के कुछ एक खास पीस के लिए वो क्या करता है, अपना इम्यून सिस्टम हमारा डेवलप हो जाएगा। भविष्य में कहीं पूरा पैथोजन आएगा तो उसमें वो वाला पार्ट तो होगा ही होगा उसका, वो उसको अटैक करके मारेगा। इसके एग्जाम्पल में कौन कौन है? Human papillo papilloma virus, HPV, pneumococcal disease, meningococcal disease, इनके लिए जो वैक्सीन लगती है वो आती है। डीएनए और mRNA vaccine. Our clinical staff is often asked how mRNA vaccine work, है ना, कैसे काम करता है ये। DNA and mRNA vaccine are intended to give our cells genetic instruction. ये हमारे सेल्स को जेनेटिक इंस्ट्रक्शन देते हैं, आदेश देते हैं to create inert piece of virus, virus का एक पीस क्रिएट करें। Our immune system can then recognise, हमारा इम्यून सिस्टम फिर उसको पहचानेगा और target these piece of built immunity, और इन पीस को टारगेट करेगा टू बिल्ड immunity, जिससे कि immunity हमारी पैदा हो जाए, ठीक है ना। There currently are no approved DNA और एमआरएनए वैक्सीन, अभी तक ऐसा कोई अप्रूव नहीं है, ठीक है ना, बस चल रहा है काम इसके ऊपर। Though many are being studied in clinical trial, clinical trial पर है सारे के सारे ये। Viral vector vaccine, these vaccine use harmless viruses, जो वायरस नुकसान नहीं पहुंचाते हैं उनको हम लेते हैं जो डिलीवर जेनेटिक इंस्ट्रक्शन और बॉडी के अंदर जेनेटिक इंस्ट्रक्शंस है ना देते हैं सेल्स को, and prompt an immune response, जिससे कि वो जेनेटिक इंस्ट्रक्शन क्या करेगा, हमारी बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स, ठीक है ना, क्या करेगा, एक्टिवेट कर देगा। यानी कि हुआ क्या, वायरस के द्वारा उस वायरस को हमने बॉडी में डाला, उस वायरस ने क्या किया, वो नो नुकसान नहीं पहुंचाएगा हमको, लेकिन उसने क्या किया, जेनेटिक इंस्ट्रक्शन दे दी कि इम्यून सिस्टम एक्टिवेट करो भैया, वो अपना एक्टिवेट कर देगा। इसमें एग्जांपल में कौन है, हेपेटाइटिस बी या इबोला।
टॉक्साइड दो अनकॉमन, काफी अनकॉमन है। These vaccine help your immune system to fight the effects of toxin. जो उसके टॉक्सिन्स के इफेक्ट होते हैं, जो केमिकल रिलीज करते हैं हमारी बॉडी में, उसके जो इफेक्ट होते हैं उसके अगेंस्ट लड़ते हैं, नॉट द एक्चुअल इन्फेक्शन। यहाँ पर एक्चुअल इन्फेक्शन नहीं, उसके जो हार्मफुल टॉक्सिन्स है उसके खिलाफ लड़ाई चल रही है, ठीक है। इसमें कौन कौन आ गया, टेटनस और डिप्थीरिया, है ना, टेटनस का तभी टीका लगता है। नाउ immunisation, अब बड़ा सिंपल है immunisation को समझना। अगर ये वैक्सीन समझ में आ गया है अच्छी बात है, नहीं समझ में आया तो फटाक से यहीं से वीडियो को वापस क्या कर लें, प्ले कर लें बैक और वापस देखें। अब समझ में आ गया है तो यहां से इसको स्टार्ट करें। Immunization is the process of inducing और प्रोवाइडिंग immunity आर्टिफिशियली, यानी कि हमने क्या कर दिया, वैक्सीन दे दिया। अब वैक्सीनेशन और immunisation में डिफरेंस क्या आता है फिर आओ देखते हैं, है ना। हम यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, immunity आर्टिफिशियल दे रहे हैं। तो this may be done by administering of a vaccine. ये कैसे किया जाता है, this may be done by the administration of a vaccine. Vaccine देने के बाद इसको, वैक्सीन दे करके immunisation किया जाता है, ठीक है। तो वैक्सीनेशन कह लो, immunisation क्यों कहा, आओ समझते हैं। टॉक्साइड और एक्सटर्नली प्रोड्यूस्ड एंटीजन, मतलब सीधी बात कह रहा है हम immunisation कैसे करते हैं, वैक्सीन दे करके। अब वैक्सीन में चाहे टॉक्साइड हो या एक्सटर्नली प्रोड्यूस्ड एंटीजन हो, in order to stimulate antibody production, ठीक है। The aim of immunization to reduce the incidence of और to eliminate a particular disease, ठीक है। इसका एम क्या है immunisation का, कि हमें कोई बीमारी ना हो या बीमारी हो गई तो उसे ठीक हो जाए हम लोग। Immunization has both direct and indirect effect. Direct effect क्या है, antibody protection in the individual, ठीक है, एंटीबॉडी प्रोडक्शन, प्रोडक्शन होना चाहिए। इनडायरेक्ट इफेक्ट क्या है, reduction of the incidence of the antibody production कर लेना, यहाँ पे प्रोटेक्शन नहीं आएगा, प्रोडक्शन, ठीक है। इनडायरेक्ट इफेक्ट क्या है, reduction of the incidence of the disease in other so called herd immunity, है ना। जब पूरी कम्युनिटी में हम लोग क्या कर लेते हैं, डिजीज से लड़ने की क्षमता पैदा कर देते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, हर्ड immunity कहते हैं, ठीक है। तो इनडायरेक्ट इफेक्ट क्या है, हमारी क्षमता बढ़ा दी है डिजीज से लड़ने की और एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता है, डायरेक्ट इफेक्ट आता है इसका, ठीक है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट दो इफेक्ट हो गए। आगे आते हैं, अब कुछ vaccines हैं, उसके एजेंट कौन कौन से, डिप्थीरिया में टॉक्साइड लिया जाता है, मीजल्स में लाइव एटेन्यूएटेड वायरस है, बीसीजी में लाइव बैक्टीरियल एंटीजन लिया जाता है, इन्फ्लुएंजा में बैक्टीरियल पॉलीसैकेराइड्स है ना, बैक्टीरिया का पॉलीसैकेराइड लिया जाता है कॉन्जुगेटेड टू प्रोटीन, जो कि प्रोटीन से जुड़ा हुआ होता है। हेपेटाइटिस में इनएक्टिव वायरल एंटीजन लिया जाता है, कोलेरा में किल्ड एंटीजन लिया जाता है, बॉट्यूलिज्म में एंटीटॉक्सिन लिया जाता है। तो किसमें क्या लिया जा रहा है, जो उसके पार्ट्स वाला था टाइप्स ऑफ वैक्सीन में, उसका यहाँ पर ये टेबल दिया हुआ है। अब एक छोटा सा पार्ट हमें समझ लेना है कि Difference between vaccination and immunisation. तो vaccination is the administration used to give vaccine. जो हम दवाई लगा रहे हैं that is called vaccination, that is giving oral vaccine और इंजेक्शंस टू इंप्रूव इम्यून सिस्टम, जिससे कि हमारा इम्यून सिस्टम इंप्रूव हो जाए, डेवलप हो जाए and fight against the disease, और डिजीज के खिलाफ काम करे, ठीक है। Immunisation is the process in which the individual immune system is improved. अंतर समझ में आ गया, ठीक है, to fight against the infected agent. कहीं ना कहीं दोनों चीजें एक ही हैं, ठीक है। उसका एक पार्ट को वैक्सीनेशन बोला गया, एक पार्ट को immunisation बोला गया। जो हमारी immunity बढ़ रही है immunisation, जो वैक्सीन लगाई जा रही है, भाई वैक्सीन लगने के बाद ही तो immunity बढ़ी, तो वो जो वैक्सीन लगने की प्रोसेस वैक्सीनेशन, उसका जो immunity बढ़ने की process immunisation. Clear? Types of immunization. Active immunization, when vaccine stimulate the production of antibody which actively fight the virus or the bacteria. Immunization के भी टाइप होते हैं, एक्टिव जिसके अंदर हम लोगों ने टाइप्स ऑफ वैक्सीन यानी कि कोई लाइव बैक्टीरिया वायरस डाला और हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम क्या हो गया, एक्टिव हो गया, that is called active immunization. Passive, passive immunity carries the antibody. अब ऐसा immunisation जिसके अंदर हमने एंटीबॉडीज डाले और उस एंटीबॉडी की वजह से हमारा immunity बढ़ गई, ठीक है, यानी कि परफॉर्म एंटीबॉडी वाला जो केस था पैसिव वाला, बाहर से डाल दिए, ठीक है। The substance such as, such as immunoglobulin, ठीक है, जिसे हम इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोल देते हैं, यही हमारे क्या होते हैं, एंटीबॉडीज होते हैं। क्या होते हैं ये, एंटीबॉडीज होते हैं। Is transfer to protect from a certain disease. जो एंटीबॉडीज हैं वो क्या बोलते हैं उसको हम लोग इम्यूनोग्लोबुलिन बोल देते हैं या इम्यूनोग्लोबुलिन बोल देते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, हमें डिजीज से बचाते हैं। This protection take place immediately, और ये तुरंत होता है। टेटनस इंजेक्शन लगाओ तो एंटीबॉडीज रेडीमेड जा रहे हैं, तुरंत बचाते हैं हमें, as compare to active immunization which take time to produce antibodies, ठीक है। एक्टिव immunisation में क्या होता है, पहले पहचानता है, फिर प्रोडक्शन करेगा, फिर वो बाद में अटैक करेगा। यहां पे डायरेक्ट सैनिक रेडीमेड, रेडीमेड डाले जा रहे हैं, ठीक है, तो वो डायरेक्ट अटैक करते हैं। बात समझ में आ रही है? तो immunisation को भी हम दो पार्ट में तोड़ते हैं, immunity का एक्टिव और पैसिव। अब क्योंकि यहां पे एक वर्ड आ गया क्या, इम्यूनोग्लोबुलिन, जो कि एंटीबॉडी से रिलेटेड है, तो हम लोग थोड़ा सा देख लें व्हाट इज इम्यूनोग्लोबुलिन, ग्लोब्यूलिन या एंटीबॉडीज। तो आओ देख लें। इम्यूनोग्लोबुलिन्स आर द ग्लाइकोप्रोटीन, ये ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं, यानी कि कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का पार्ट होते हैं, प्रोटीन के बने हुए होते हैं, that are produced by the plasma cells. ये प्लाज्मा सेल्स के द्वारा प्रोड्यूस किए जाते हैं in response to an immunogen. Immunogen मतलब एंटीजन, जो एंटीजन जो डिजीज पैदा करते हैं, and which function as antibody, और ये एंटीबॉडी की तरह फंक्शन करते हैं। तो एंटीबॉडीज क्या हैं? एंटीबॉडीज ही इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं।
ठीक है ना। तो एंटीबॉडी इम्यूनोग्लोबुलिन्स के द्वारा, हाँ ठीक है, सॉरी, इम्यूनोग्लोबुलिन्स प्लाज्मा सेल के द्वारा पैदा किए जाते हैं और इनको ही हम लोग क्या बोलते हैं, एंटीबॉडीज कहते हैं। Now the immunoglobulins derive their name from the finding that they are migrate with globular protein. इसका नाम ये ऐसा क्यों पड़ गया? क्योंकि ये जो ग्लोबुलर प्रोटीन्स होते हैं उसके साथ चिपक करके चल रहे हैं, ठीक है। Derive their name from the finding that they are migrate, migrate मतलब वो मूव करते हैं ग्लोबुलर प्रोटीन के साथ, ठीक है। When antibody containing serum is placed in an electrical field, जब एक एंटीबॉडी कंटेनिंग सीरम, एक सीरम जिसके अंदर एंटीबॉडी होता है, उसको जब हम इलेक्ट्रिकल फील्ड में रख देते हैं चेकिंग के लिए, टेस्टिंग के लिए, तो वो हम देखते हैं ग्लोबुलर प्रोटीन के साथ मूव करता है। जब शुरुआत में इसको देखा गया तो उसका नाम इसलिए पड़ गया इम्यूनोग्लोबुलिन, इम्यून और ग्लोबुलिन, ठीक है। अब इसे कुछ एग्जाम्पल जो तुम लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, I G G, I G A, I G M, I G E, I G D. IgG, the most abundant type of antibody found in all body fluid and protect against bacterial and viral infection. IgA found in high concentration in mucous membrane. कहां पाए जाते हैं? Mucous membrane. IgG कहां पाए जाते हैं? बॉडी के फ्लूइड में, particularly those lining the respiratory passages, ठीक है ना। कौन से म्यूकस मेम्ब्रेन है? जो रेस्पिरेटरी, जो हमारे सांस की नली होती है वहां जो कवरिंग होती है, और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो हमारा खाने वाली नली होती है उसकी कवरिंग होती है, वहां पाए जाते हैं सलाइवा और टीयर्स में। IgM found mainly in blood and lymph, तो ध्यान रखेंगे ब्लड लिम्फ में एम है, म्यूकस मेम्ब्रेन में आईजी है, बॉडी फ्लूइड यानी कि जो हमारा बॉडी का फ्लूइड होता है ना सेल्स के बीच में पाया जाता है, वहां पे आईजीजी पाया जाता है। Is the first antibody to be made by the body to fight new infection. ये ही सबसे पहला एंटीबॉडी होता है जो बॉडी, हमारी बॉडी सबसे पहले बनाती है इन्फेक्शन से लड़ने के लिए। आईजीई, इसका नाम तो सुन रखा होगा, associated mainly with allergic reaction, जो एलर्जी पैदा करते हैं उन रिएक्शन के साथ, सॉरी जो एलर्जी पैदा होती है वो इन्हीं की, उसमें जो एक्ट करते हैं वो आईजीई होते हैं। When the immune system over react to environment antigen such as pollen और पेट और डेंडर, ठीक है ना। जब ये कब रिलीज होते हैं, जब हमने पढ़ा ना एलर्जी रिएक्शन में क्या होता है, हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ज्यादा हाइपर एक्टिवेट हो जाता है, तो वो आईजीई को इतना ज्यादा निकाल देता है कि वो आकर के यहाँ पे डिपॉजिट होने लगता है और जिसकी वजह से खुजलियां वगैरह स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? लंग्स में, स्किन में और म्यूकस मेम्ब्रेन में। IgD which exist in small amount in the blood is the least understood antibody. इसको अभी तक बहुत ज्यादा समझा नहीं गया है। तो पांच टाइप के एंटीबॉडी पक्का याद रखेंगे। और लास्ट में हम देख लेते हैं अपना स्ट्रक्चर ऑफ इम्यूनोग्लोबुलिन। उसका स्ट्रक्चर कुछ पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में था ना अपने पास, इसको हम वाई शेप स्ट्रक्चर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वाई शेप स्ट्रक्चर, है ना। इसमें दो चेन होती हैं, एक बड़ी वाली चेन ये वाली जिसको हम हैवी चेन कहते हैं, एक छोटी वाली लाइट चेन कहते हैं। तो उसको ठीक है, और इधर भी क्या होगी, हैवी चेन और ये लाइट चेन। और स्टार्टिंग में इसका मुंह होता है, एंटीजन बाइंडिंग साइट होती है, एजी मतलब एंटीजन, लिख लेना इसको, एंटीजन बाइंडिंग साइट, ठीक है, एंटीजन बाइंडिंग साइट होता है। क्लियर है? तो ये सिर्फ वाई शेप का रहेगा। ये इनके बीच में आपस में जुड़े कैसे होते हैं? डाइसल्फाइड लिंकेज। कैसी लिंकेज है? डाइसल्फाइड लिंकेज। इसका एक बेसिक सा स्ट्रक्चर तुम्हें याद रखना है। क्लियर है? अब इसका जो स्टार्टिंग वाला पार्ट होता है ना, वो थोड़ा सा शेप चेंज करता रहता है अपना, क्योंकि एंटीजन को उसको सेट करना होता है। बाद आगे पूरा हिस्सा कैसा रहता है? Constant region on heavy chain, constant region on heavy chain, variable region. आगे वाला रीजन कैसा होता है? वेरिएबल, जहां इसका मुंह है वो बदल सकता है। क्लियर है? तो इस तरीके से ये पूरा जो था हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम, डिफेंस मैकेनिज्म की किस तरीके से हमारी बॉडी बचती है रोगों से और डिजीज से। क्लियर है? तो अब हम लोग देख लेते हैं कि आप लोग d pharma में कम नंबर लाने से कैसे बचेंगे या एग्जिट एग्जाम को एक ही बार में कैसे क्लियर करेंगे। कौन बचाएगा आपको? कौन बचाएगा? Mind Nurture ऐप। आइए देखते हैं। तो आओ जानते हैं अपने Mind Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है Mind Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है। ठीक है, लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है।
सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से 15-20 क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके 100-150 क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे डी फार्म और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है। 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.